Welcome back everyone, welcome to civil services study. Next test लगाते हैं UPSC Civil Services Prelims के लिए। यह है टेस्ट नंबर 531 और इस टेस्ट में हम फोकस करने वाले हैं भारतीय इतिहास में भी मॉडर्न हिस्ट्री के प्रश्नों पर। उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे जहां पर थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 26 अगस्त है आज जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। अच्छे से रिवीजन करते रहिएगा। देखिए, प्रैक्टिस करिए ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करने की, फिर उसका एक्सप्लेनेशन को पढ़िए, सुधार कीजिए कौन सा गलत है, कहाँ स्टेटमेंट गलत हुआ। ज़्यादा से ज़्यादा जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना ही सफलता की ओर अग्रसर होते चले जाइएगा। चलिए स्टेटमेंट वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या है। महलवाड़ी व्यवस्था के संदर्भ में स्टेटमेंट है। जमींदारी व्यवस्था कवर कर चुके हैं हम और रैयतवाड़ी भी कर चुके हैं। महालवाड़ी पर आ जाइए। कहीं इसको महलवाड़ी लिखा है कुछ किताबों में, कहीं महालवाड़ी लिखा है, कहीं महालबाड़ी लिखा है। तो पहला स्टेटमेंट है महालवाड़ी व्यवस्था से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर। देखिए, मैकेंजी तथा मार्टिन वर्ड महलवाड़ी व्यवस्था से संबंधित हैं। इस व्यवस्था के तहत लगान की दर छियासठ प्रतिशत तय की गई। ब्रिटिश भारत में यह व्यवस्था तीस प्रतिशत क्षेत्र में लागू की गई। जो रैयतवाड़ी थी इक्यावन क्षेत्र में थी ना, इक्यावन प्रतिशत ब्रिटिश भारत में, ये तीस प्रतिशत क्षेत्र में थी। मतलब ऐसा स्टेटमेंट कह रहा है, सही होगा या गलत पता नहीं। महलवाड़ी व्यवस्था में भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था और भूमि से संबद्ध व्यक्तियों का पूरा ब्यौरा रखा जाता था। इससे पहले जो रैयतवाड़ी व्यवस्था थी वो महंगी थी जमींदारी व्यवस्था की तुलना में। फिलहाल इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा? मैकेंजी तथा मार्टिन वर्ड महलवाड़ी व्यवस्था से संबंध रखते हैं, करेक्ट है। इस व्यवस्था के तहत लगान की दर छियासठ प्रतिशत तय की गई, ये भी सही है। ब्रिटिश भारत में यह व्यवस्था तीन प्रतिशत क्षेत्रों, तीस प्रतिशत क्षेत्र में लागू की गई थी, ये भी सही है। महालवाड़ी व्यवस्था में भूमि का सर्वेक्षण किया जाता था और भूमि से संबद्ध व्यक्तियों का पूरा ब्यौरा रखा जाता था। बिल्कुल ये करेक्ट है सारे के सारे स्टेटमेंट, और आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। तो देखिए, उत्तर एवं मध्य भारत के अलावा पंजाब के कुछ भागों तथा दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्रों में महालवाड़ी व्यवस्था को लागू किया गया था। ये इंपॉर्टेंट है, इस तरह से पूछ लेता है ये व्यवस्था भारत के किन किन क्षेत्रों में लागू थी। तो पंजाब के कुछ भागों में इसको लागू किया गया, दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्रों में इसको लागू किया गया और उत्तर मध्य भारत के अलावा यानी उत्तर मध्य भारत में इसको लागू किया गया, फिर पंजाब के कुछ क्षेत्रों में और दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्रों में इसको लागू किया गया। ब्रिटिश भारत में यह व्यवस्था लगभग तीस प्रतिशत क्षेत्रों में लागू थी। आधुनिक उत्तर प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में यह व्यवस्था लागू थी। उल्लेखनीय है कि मार्टिन वर्ड के भू सर्वेक्षण सुधारों के कारण इन्हें उत्तरी भारत में भूमि व्यवस्था का जनक कहा जाता है। किन्हें? मार्टिन वर्ड को भूमि व्यवस्था का जनक कहा जाता है। उत्तरी भारत में क्यों कहा जाता है? भू सर्वेक्षण सुधारों के कारण। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। भारत में पहली बार आयकर कब लगाया गया था? उन्नीस सौ इक्कीस, उन्नीस सौ इक्कीस, अठारह सौ साठ, अठारह सौ पचहत्तर या अठारह सौ सत्तावन। ये डेट कुछ ज़्यादा नई सी लग रही है, इससे पहले ही लग चुका था 1860 में। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो देखिए, भारत में आयकर पहली बार अस्थायी रूप से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से उपजी आर्थिक तंगी के निराकरण के लिए 1860 में लगाया गया था। ये इंपॉर्टेंट है, इस सन को याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, 1861 के अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की काउंसिल में एक सैन्य सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। दूसरा स्टेटमेंट है, कर्जन ने इंपीरियल कैडेट कोर का गठन किया। 1925 में बने इंडियन सैंडहर्स्ट कमीशन के सी आर दास अध्यक्ष थे। तीनों अलग अलग स्टेटमेंट हैं, अलग अलग राग अलाप रहे हैं। अच्छे से जीएस पढ़ी होगी तभी इसको करेक्ट कर पाओगे। इस तरह के प्रश्न सिविल सेवा की परीक्षाओं में देखने को मिल जाते हैं मॉडर्न हिस्ट्री से। पहला स्टेटमेंट, 1861 के अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की काउंसिल में एक सैन्य सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। अब यहाँ 1861 का भी अधिनियम हो सकता है, अठारह सौ उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम भी हो सकता है, कोई चार्टर भी हो सकता है अठारह सौ तैंतीस, तिरपन, इनमें से भी हो सकता है ना। लेकिन यहाँ उत्तर सही है, बिल्कुल एकदम सटीक। 1861 का Indian council act governor general की काउंसिल में एक सैन्य सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान करता है। करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। कर्जन, कौन सा कर्जन? लॉर्ड कर्जन ने इंपीरियल कैडेट कोर का गठन किया था, बिल्कुल करेक्ट है दूसरा स्टेटमेंट भी। 1925 में बने इंडियन सैंडहर्स्ट कमीशन, जो एक सैनिक कमीशन था, सैनिक सुधार से संबंधित कमीशन था, के अध्यक्ष क्या लगता है आपको कोई भारतीय बन सकता है क्या उस समय, वो भी ब्रिटिश इंडिया में? थोड़ा दिमाग लगा के वैसे भी एलिमिनेट हो ही जाता है ये। ये अध्यक्ष नहीं थे सी आर दास, ये सदस्य थे, सदस्य। अध्यक्ष तो अंग्रेज था कोई। तो तीसरे को एलिमिनेट करके इसका आंसर लगा दीजिए ऑप्शन नंबर वन ए। तो देखिए 1861 के अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल की काउंसिल में एक सैन्य सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। कर्जन ने इंपीरियल कैडेट कोर का गठन किया।
1909 में प्रधान सेनापति को भारत सरकार का एकमात्र सैनिक सलाहकार मान लिया गया। उसके बाद क्या हुआ? 1925 में sir Andrew sir Andrew Skene की अध्यक्षता में एक कमीशन बनाया गया। इस कमीशन को इंडियन सैंडहर्स्ट कमीशन भी कहा जाता है। सी आर दास इसके सदस्य थे। सदस्य इंडियन सैंडहर्स्ट कमीशन का अध्यक्ष कौन था? एंड्रयू स्कीन, ना कि सी आर दास। ये तो केवल सदस्य मात्र थे। इस प्रश्न का उत्तर दीजिए तो निम्नलिखित में से किस कमीशन का संबंध सैन्य प्रशासन से है? Wood commission, Raleigh commission, Hunter commission, Indian Sandhurst commission. इस तरह का प्रश्न एक कल के टेस्ट में ही पूछा था हिस्ट्री का। उसका उत्तर क्या था? रीज। क्या था? रीज। लेकिन यहाँ उत्तर क्या है? Indian Sandhurst commission, option number A. तो देखिए 1861 में अधिनियम द्वारा जैसे कि आपको पता चल गया, गवर्नर जनरल की काउंसिल में एक सैन्य सदस्य की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। उन्नीस सौ पच्चीस में सर एंड्रयू स्किन की अध्यक्षता में एक कमीशन बनाया गया। इस कमीशन को इंडियन सैंडहर्स्ट कमीशन भी कहा जाता है और सी आर दास इसके सदस्य थे और यह कमीशन था सैन्य प्रशासन से संबंधित। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष कौन था? Macaulay, Munro, William Bentinck, doctor Bhimrao Ambedkar. प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष कौन था? Macaulay, option number A. तो देखिए प्रथम विधि आयोग का गठन 1833 के चार्टर एक्ट के तहत 1834 में किया गया। एक साल बाद इसका अध्यक्ष मैकाले को नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, कॉर्नवालिस ने लोक सेवा के दरवाजे भारतीयों के लिए बंद कर दिए थे। कॉर्नवालिस को ही लोक सेवा का जनक माना जाता है। लोक सेवकों के प्रशिक्षण हेतु सन 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज स्थापित किया गया था। फोर्ट विलियम कॉलेज में लोक सेवक प्रशिक्षण करते थे क्या? हम्म बिल्कुल करेक्ट है तीसरा वाला स्टेटमेंट। और कॉर्नवालिस को तो लोक सेवा का जनक, सिविल सेवा का जनक, पुलिस सेवा का जनक कहा जाता है इसको। कॉर्नवालिस ने लोक सेवा के दरवाजे भारतीयों के लिए बंद कर दिए थे, इसने बिल्कुल करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट। डी है इसका आंसर। तो देखिए लोक सेवा का जनक था कॉर्नवालिस। लोक सेवकों के प्रशिक्षण हेतु सन 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज स्थापित किया गया था। और ये स्थापित किया किसने था? लॉर्ड वेलेजली ने। इसके बाद क्या होता है? 1805 में हरफोर्ड हरफोर्ड में ईस्ट इंडिया कॉलेज की स्थापना की गई। फिर 1833 के चार्टर एक्ट में लोक सेवा में भारतीयों की नियुक्ति का प्रावधान किया गया। इसके बाद अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट आया, उसमें क्या हुआ? खुली प्रतियोगिता परीक्षा का प्रावधान हुआ तथा 1855 में सिविल सर्विसेज कमीशन की स्थापना की गई। एक एक लाइन से उठाकर अलग अलग प्रश्न बना लेगा, इनको याद रखना अच्छे से।
क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। पब्लिक सर्विस कमीशन का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया जाता है? थोड़ा ट्रिक क्वेश्चन है, इसका उत्तर क्या हो सकता है आपको? ये नाम में पब्लिक सर्विस कमीशन, देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस मारकर गलत मत कर देना इसको, क्योंकि नाम से याद रखिए। इसका उत्तर है चार्ल्स इंचिसन। क्या नाम है इसका? चार्ल्स इंचिसन। तो देखिए 1879 में ब्रिटिश सरकार ने एक कानून पारित कर घोषणा की कि भारतीय बिना किसी परीक्षा के उच्चतर पदों पर नियुक्त हो सकते हैं। इस घोषणा में कहा गया कि किसी भी वर्ष जितने भी इकरारनामे से बंधे सिविल सर्वेंट नियुक्त किए जाएंगे, उनका एक बटे छः भारतीय होंगे जो स्थायी सरकार द्वारा चुने जाएंगे। देखिए 1886 में डफरिन ने चार्ल्स एचिसन की अध्यक्षता में पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन किया गया। तो ये नाम से याद रखिए, सिविल सेवा का जनक वनक तो कॉर्नवालिस है, लेकिन यहाँ बात किसकी हो रही है? पब्लिक सर्विस कमीशन की। 1886 में डफरिन ने चार्ल्स एचिसन की अध्यक्षता में किया था इसका गठन। तो पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन किसने किया? डफरिन ने किया, 1886 में किया। और अध्यक्ष किसको नियुक्त किया गया? Charles Aitchison. Question number eight पर आ जाइए। ब्रिटिश सरकार ने किस वर्ष यह निर्णय लिया कि सिविल सेवा परीक्षा ब्रिटेन तथा भारत में एक साथ आयोजित की जाएगी? एक साथ ही होनी थी, ब्रिटेन में भी होनी थी और इंडिया में भी होनी थी, ब्रिटिश इंडिया में उस समय। और उसमें भारतीय भी भाग ले रहे हैं और वो अंग्रेज भी भाग ले रहे हैं जो भारत पर शासन कर रहे हैं। तो कब हुआ ये? ये हुआ अठारह सौ तिरानवे में। ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर, 1893। तो देखिए अठारह सौ तिरानवे में, अठारह सौ तिरानवे से पूर्व सिविल सेवा परीक्षा केवल ब्रिटेन में आयोजित की जाती थी। अठारह सौ तिरानवे में हाउस ऑफ कॉमन्स ने एक विधेयक पारित किया जिसके अनुसार यह प्रावधान लाया गया कि भारत और ब्रिटेन दोनों जगहों पर सिविल सेवा परीक्षा साथ-साथ होगी। मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है, क्या सन है? अठारह सौ तिरानवे, eighteen ninety three. Question number nine पर आ जाइए। इंसलिंगटन कमीशन का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र में सुधारों से है? शिक्षा में सुधार, न्यायिक सुधार, संवैधानिक सुधार या लोक सेवा में सुधार? बताइए। इस्लिंगटन कमीशन, लोक सेवा में सुधार, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए 1912 में सिविल सेवा पर इस्लिंगटन कमीशन का गठन किया गया, जिसे रॉयल कमीशन के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद देखिए 1923 में लॉर्ड ली की अध्यक्षता में इस कमीशन का गठन हुआ, जिसने लोक सेवा आयोग के गठन की अनुशंसा की और 1925 में 5 सदस्यीय लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई।
क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। स्थानीय स्वशासन के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करना है। पहला स्टेटमेंट है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेश पर सर्वप्रथम मद्रास म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का गठन हुआ। लॉर्ड मेयो द्वारा वित्तीय विकेंद्रीकरण की शुरुआत की गई। रिपन को स्थानीय स्वायत्त संस्थाओं का जनक कहा जाता है। तीनों अलग अलग स्टेटमेंट अलग अलग बात कर रहे हैं। तीसरा वाला स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। लॉर्ड मेयो द्वारा वित्तीय विकेंद्रीकरण की शुरुआत की गई, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के आदेश पर सबसे पहले मद्रास म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का गठन हुआ, ये भी सही है। तो सारे के सारे सही हैं। इसका आंसर हो जाएगा option number D one two three. तो उपरोक्त तीनों सत्य हैं। सोलह सौ सतासी में सबसे पहले मद्रास में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का गठन करके स्थानीय स्वशासन की शुरुआत की गई। फिर उसके बाद 1870 में क्या होता है, मेयो द्वारा वित्त विकेंद्रण की प्रक्रिया की शुरुआत की गई और स्थानीय स्वशासी संस्थाओं के लिए कुछ मदें निर्धारित की गई। लॉर्ड रिपन ने तहसील बोर्ड बनाने की शुरुआत की। उसने बड़े नगरों में नगरपालिका तथा ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय बोर्डों का विकास किया और इन्हीं सुधारों के कारण रिपन को, लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वायत्त संस्थाओं का जनक कहा जाता है। टॉप मोस्ट प्रश्न है, बहुत पूछते हैं इसको कि भारत में, ब्रिटिश भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कौन था, कौन था, कौन था? तो लॉर्ड रिपन था, रिपन था, रिपन था। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्नलिखित कुछ पुस्तकें हैं, उन पर विचार करना है। Poverty and un British rule in India, most important book है ये दादा भाई नौरोजी की। दूसरी बुक है the wants and means of India, फिर से सुन लीजिए, the wants and means of India. और तीसरी है on the commerce of India, on the commerce of India. अब आपको बताना है कि उपरोक्त पुस्तकों में से दादा भाई नौरोजी ने धन के निष्कासन यानी धन के बहिर्गमन के सिद्धांत की व्याख्या की है, किन पुस्तकों में की है? उपरोक्त में से दी गई हैं, केवल एक, एक तीन दो, एक दो तीन, बताइए। Poverty and un British rule in India, option number, statement number one correct है। और दूसरी है the wants and means of India, ये भी है, इसमें भी दादा भाई नौरोजी ने धन के निष्कासन के सिद्धांत की चर्चा की है। On the commerce of India, ये भी दादा भाई नौरोजी की ही पुस्तक है। ये तीनों की तीनों पुस्तकें दादा भाई नौरोजी की हैं और धन के निष्कासन के सिद्धांत का इनमें वर्णन है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा option number D one two three. तो देखिए उपरोक्त सारे के सारे सही हो गए। दादा भाई नौरोजी ने poverty and un British rule in India, the wants and means of India, on the commerce of India द्वारा धन निष्कासन के सिद्धांत की व्याख्या की है। और सुन लीजिए दूसरा स्टेटमेंट, रमेश चंद्र दत्त ने अपनी पुस्तक इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया में धन बहिर्गमन के सिद्धांत का उल्लेख किया है। उनके अनुसार भारत के कुल राजस्व का लगभग आधा हिस्सा कितना? भारत के राजस्व का लगभग आधा हिस्सा बाहर चला जाता था। तो ये बुक का नाम भी याद रखिएगा, इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया, ये भी धन के बहिर्गमन से संबंधित है, लेकिन इसके रचनाकार दादा भाई नौरोजी नहीं है, रमेश चंद्र दत्त हैं। कौन है? रमेश चंद्र दत्त। इसके अतिरिक्त मतलब नौरोजी के अतिरिक्त R C Dutt, S N Banerjee, G B Joshi, M G Ranade आदि विद्वानों ने भी धन निकासी के संदर्भ में ब्रिटिश सरकार की आलोचना की थी। तो ये कुछ प्रश्न थे मॉडर्न हिस्ट्री के, हिस्ट्री में अच्छे से इसका रिवीजन करते रहिएगा, इनकी प्रैक्टिस करते रहिएगा, प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, इंपॉर्टेंट है इनके एक्सप्लेनेशन। अगर क्वेश्चन यहाँ से ना फंसे तो यहाँ से तो फंसे ही फंसे। तो अच्छे से इसका रिवीजन कम से कम एक बार तो कर ही लेना। बाकी जुड़े रहिए, धन्यवाद।